अक्सर लोग अपनी बढ़ती कमाई के साथ जब टैक्स पेयर बनते हैं तो अपने बढ़ते टैक्स को बचाने के लिए भी इंश्योरेंस की अलग अलग पॉलिसीज़ में अपनी सेविंग करते हैं, जिससे उन्हें Incometax के सेक्शन 80C और 80D के साथ टैक्स में छूट मिलती है। और लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसीज़ के केस में एक तो प्रीमियम पे करते टाइम सेक्शन 80C से टैक्स में छूट रहती है और बाद में पॉलिसी से मिलने वाला अमाउंट भी सेक्शन 10D के अंदर टैक्स फ्री होता है। Hello friends, welcome to my channel Oberoi ki Rai. आज इस वीडियो में बात करूंगा Incometax के तीन मेजर सेक्शन, सेक्शन 80C, 80D और 10D के बारे में, जिससे आप अपनी इनकम पर लगने वाले टैक्स को बचा सकते हैं। इस वीडियो में बात करूंगा इन तीनों सेक्शंस की लिमिट्स की और अलग-अलग कंडीशंस की। तो फ्रेंड्स, अपनी इनकम पे लगने वाले टैक्स को बचाने के लिए इस वीडियो को पूरा देखें और मेरे इस चैनल Oberoi ki Rai को सब्सक्राइब कर लें।
इसमें सबसे पहले बात करते हैं सेक्शन 80C के बारे में। सेक्शन 80C में डेढ़ लाख तक का प्रीमियम आप एक फाइनेंशियल ईयर में किसी भी लाइफ इंश्योरेंस कंपनी में डाल रहे हैं तो आपको 80C में टोटल टैक्सेबल इनकम में डेढ़ लाख तक की छूट मिलती है। इन शॉर्ट, आपकी जो टैक्सेबल इनकम है उसमें डेढ़ लाख तक कम कर सकते हैं। इसके बाद दूसरा सेक्शन है सेक्शन 80D। ये सेक्शन आपके मेडिकल इंश्योरेंस पर लगता है। फ्रेंड्स, हम जो मेडिकल इंश्योरेंस कवर लेते हैं, चाहे वो किसी भी मेडिकल इंश्योरेंस कंपनी के अंडर हो, तो हम जो प्रीमियम मेडिकल इंश्योरेंस पॉलिसी में पे करते हैं उससे सेक्शन 80D के अंडर टैक्स पर छूट ले सकते हैं। यहाँ इस सेक्शन में 80D के अंडर आप अपने स्पाउस, अपने बच्चे के साथ मेडिकल इंश्योरेंस पॉलिसी से पच्चीस हजार तक के प्रीमियम अमाउंट पर टैक्स की छूट ले सकते हैं। ये छूट 80C में जो डेढ़ लाख तक की छूट मिलती है उससे अलग होती है। मतलब आप डेढ़ लाख तक की छूट 80C में और पच्चीस हजार तक की छूट 80D से टोटल एक लाख पचहत्तर हजार तक की छूट दोनों सेक्शन के अंडर ले सकते हैं। इस 80D के सेक्शन में अगर आपके पेरेंट्स की एज साठ से कम है तो 80D में किसी भी मेडिकल इंश्योरेंस पॉलिसी के अंडर एडिशनल पच्चीस हजार की छूट टैक्स पर ले सकते हैं। अगर टैक्स पेई के पेरेंट्स की एज साठ से ऊपर की है और वो किसी हेल्थ पॉलिसी के अंडर अपने को, अपने स्पाउस को और अपने बच्चों को किसी हेल्थ पॉलिसी के अंडर कवर कर रहा है तो वो पच्चीस हज़ार तक की छूट टैक्स में ले सकता है और इसके साथ पेरेंट्स की हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी पर पचास हज़ार तक की छूट ले सकता है। मतलब इस केस में टोटल पचहत्तर हज़ार की छूट सेक्शन 80D से वो अपने टैक्सेबल इनकम पर ले सकता है। इसमें अगर टैक्स पेयर की एज साठ से ऊपर है और वो हेल्थ पॉलिसी से अपने अपने स्पाउस और अपने बच्चों के साथ अपने बूढ़े माँ बाप का भी कवर लेता है तो वो एक लाख तक के अमाउंट पर टैक्स में छूट 80D से ले सकता है।
इन शॉर्ट सेक्शन 80D में आप अपने अपने स्पाउस, अपने बच्चों के हेल्थ कवर पर सेक्शन 80D से पच्चीस हज़ार तक की छूट ले सकते हैं। और इसमें अगर आप अपने पेरेंट्स का हेल्थ इंश्योरेंस ऐड करते हैं और इसमें अगर आप अपने पेरेंट्स के हेल्थ इंश्योरेंस का कवर भी ऐड करते हैं तो पचास हज़ार तक की छूट अपनी टैक्सेबल इनकम पर ले सकते हैं। और अगर आपकी एज साठ से ऊपर है और आप टैक्स पे ही हैं तो आप अपने स्पाउस, अपने बच्चे और अपने पेरेंट्स के हेल्थ इंश्योरेंस पर एक लाख तक की छूट अपने हेल्थ पॉलिसी से अपनी टैक्सेबल इनकम में से ले सकते हैं। इसके अलावा फाइनेंशियल ईयर पंद्रह सोलह से आप अपने प्रिवेंटिव हेल्थ चेकअप से पाँच हज़ार तक की एडिशनल डिडक्शन अपने टैक्सेबल इनकम से ले सकते हैं। इसमें आप हर साल अपनी फुल बॉडी चेकअप करवा सकते हैं। अब बात करते हैं सेक्शन टेन टेन डी की। तो ये सेक्शन भी लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी में जो टैक्स पर रिबेट मिलती है उसी से रिलेट करता है। ये Incometax 1961 का एक सेक्शन है, जिसके अंडर किसी भी लाइफ इंश्योरेंस कंपनी से मिलने वाले मैच्योरिटी अमाउंट टैक्स फ्री होता है। मतलब जो पैसे आपको मैच्योरिटी से किसी भी लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी से मिलते हैं, उस पर टैक्स नहीं लगता। इसमें दो चीज़ें ध्यान में रखने वाली हैं। पहली ये है कि आपकी पॉलिसी अगर 1 सितंबर 2003 से 30 अप्रैल 2012 के बीच ली है तो पॉलिसी का सम इंश्योर ईयरली प्रीमियम के पाँच गुना या उससे ज़्यादा होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, आपने 2005 में कोई पॉलिसी ली है और आप पॉलिसी का प्रीमियम अमाउंट पचास हज़ार का पे करते हैं तो इस केस में पॉलिसी का सम इंश्योर ढाई लाख या उससे ज़्यादा का होना चाहिए। इस पॉइंट के उलट अगर आपकी पॉलिसी का सम इंश्योर पाँच गुना से कम है, मतलब दो लाख या डेढ़ लाख है, तो उस पॉलिसी में सेक्शन टेन टेन डी का बेनिफिट नहीं मिलेगा, मतलब आपकी पॉलिसी की मैच्योरिटी टैक्सेबल होगी। अब बात करें दूसरे पॉइंट की, जिसमें अगर आपकी पॉलिसी 30 अप्रैल 2012 के बाद की है तो आपके ईयरली प्रीमियम का 10 गुना आपकी पॉलिसी का सम इंश्योर होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल 2015 में किसी पॉलिसी होल्डर ने पॉलिसी ली है और वो उसका ईयरली प्रीमियम पचास हज़ार का पे कर रहे हैं, तो इस केस में सम इंश्योर पाँच लाख या उससे ज़्यादा का होना चाहिए, तो ही ये बेनिफिट उस पॉलिसी से मिलेगा। अगर पाँच लाख से कम का सम इंश्योर होगा तो टैक्स में कोई रिबेट नहीं मिलेगी, मतलब आपकी मैच्योरिटी अमाउंट टैक्सेबल होगी। अभी सभी तरह की लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसीज में दस गुना से ज़्यादा, मतलब आप सभी लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी से सेक्शन टेन टेन डी की रिबेट ले सकते हैं।